हमको छः सात ठो बहन थी, हमसे नीचे जो भी बहन थी वो भी मजदूरी करने के लिए जाती थी और कहती थी हमारा भाई पढ़ेगा।
बहन मजदूरी करके पढ़ाती बहन कहती थी कि हमारा भाई पढ़ेगा मजदूरी करके।
हाँ। हम्म,
आंसू गिर रहा है सर आपके, भावुक हो गया
क्या कीजिएगा।
संघर्ष के दिन याद आ गए।
जी। रामविलास पासवान जी को बुलाए गए थे मुसहर सम्मान दिवस पर, हमने उसको काट किए थे।
हम्म।
हम काट किए थे, मंच पर चढ़ने नहीं दिए थे, उसको उद्घाटन नहीं करने दिए थे।
विरोध कर दिया आप।
हाँ, हम कर दिए थे।
देखे थे शादी से पहले?
लड़की को ना ना ना,
हाँ, अपनी पत्नी को? नहीं नहीं देखे थे। कितने बच्चे हैं सर आप?
अभी हमको पांच बच्चे हैं।
आगे।
जुबान माननीय लालू प्रसाद का देन है, ये भूलना नहीं चाहिए। जुबान दिए और सारी योजना का इम्प्लीमेंट नीतीश कुमार धरातल पर लाए।
पिताजी क्या करते थे और माताजी?
दैनिक मजदूर थे, वो भी दैनिक मजदूर, किसी खेत में, आपके खेत में, उसके खेत में मजदूरी करने के लिए जाते थे। उस समय एक किलो अनाज मिलता था, सवा किलो मिलता था, और सवा किलो अनाज पर हम लोग दिन भर काम करते थे।
हाँ।
माँ बाप आशा में रहते थे, शाम में गेहूँ लाएगा कि मकई लाएगा कि मड़ुआ लाएगा। उसके बाद अमेरिका से को कोको कोला का आगमन हुआ भारत
2003 में।
2003 में।
हम्म।
उसके विरोध करने के लिए फिल्म सिटी गोरेगांव बम्बई गए।
अच्छा, वहाँ गोरेगांव चले गए आप, मुंबई।
हाँ हाँ, मुंबई, फिल्म सिटी गोरेगांव बम्बई, इक्कीस दिन तक वहाँ हम लोग धरना प्रदर्शन, 240 देश के लोग पहुँचे थे, उसका विरोध किए।
हाँ। हम्म।
तो पंचानवे में उस हमारे समाज को हत्या हुई, तो मन में थोड़ा उछा उतार चढ़ाव आया, लेकिन सोचे उतार चढ़ाव से हमको काम नहीं चलेगा, इसका विकल्प ढूंढना चाहिए। तो हमको विकल्प में नेतागिरी राजनीतिक में जब सत्ता में नहीं भागीदारी लेंगे तब तक इस समाज का कुछ न कुछ कल्याण नहीं होगा हमसे। हम यही विचार उचार करके अपना धंधा शुरू करते थे, देसी चिकित्सक का भी काम करते थे। और जब भी समता पार्टी का मीटिंग होता था तो सहरसा पहुंचते थे। तो हम विकल्प ढूंढते ढूंढते हम राजनीति को अपनाए। उस समय देसी चिकित्सक थे, उससे दो चार पैसा आमदनी होता था, तो पार्टी का मीटिंग जो होता उसमें कार्यक्रम करते थे और फिर चले आते थे अपना काम करने के लिए। हम चले आए 28 नवंबर को माननीय मुख्यमंत्री के साथ।
मिले, उन्होंने 25 दिसंबर 2008 को सम्मेलन का टाइम दिया और सम्मेलन में इतना भीड़ हुआ, इतना भीड़ हुआ कि पाँच लाख केवल मुसहर ठुआया था।
हम्म।
पाँच लाख मुसहर, सहरसा जाम हो गया था।
काम भी करवा लिया जाता था, पैसा भी नहीं दिया जाता था, अगर मांग होती थी, बोला जाता था तो मारा भी जाता था। ये सच है या सब कहानियां हैं?
ये सच भी हो सकता है, है भी सच, लेकिन जिस क्षेत्र में हम लोग रहते थे, जिस प्रखंड में, जिस पंचायत में, इस तरह की काम नहीं होता था।
हम्म।
2006 में हम जिला परिषद के चुनाव लड़े, 2001 में मुखिया का चुनाव लड़े।
हम्म। जीते या हारे?
वो गफूर साहब का चलती था, उस समय हरा दिए मुखिया के चुनाव में।
अच्छा।
और 2006 में
गफूर साहब सीएम जो रहे हैं।
नया ना माननीय विधायक थे, हमारे पंचायत के ही हैं, पहले एक ही पंचायत थे, अब दो पंचायत हो गया है,
अच्छा। अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो वो हरवा दिए। उसी समय हर हाथ के काम दो के बारे में और क्या कहते हैं, जेसीबी का विरोध चल रहा था, उसमें भी कमला बलान बांधने में
हम्म। हम्म।
हम लोग विरोध किए थे उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में। जो अनुसूचित जाति लोग को जो भोजन बनता था और चावल का जो मार होता है, देहाती भाषा मार कहते हैं,
हम्म। हम्म हम्म मरभत।
वो मार देता था पीने के लिए
हम्म।
और चावल नहीं मिलता था। हमने दीपक भारती को कहे, इन्होंने कहा जाकर सर्वे कीजिए। उस समय हम नदी पार करके मधेपुरा जिला के बेलतौर पर शाखा नहर पर, कुमारखंड, शंकरपुर, मधेली, जिरवा, शंकरपुर में प्रतापगंज, प्रतापगंज, छातापुर, माने सब जगह हम सर्वे किए। दो दिन के बाद दीपक भारती आए और उस समय का दृश्य जो था बहुत भयानक था। अस्तित्व
बिहार सरकार के नए मंत्री एस सी विभाग के हमारे साथ हैं Ratnesh Sada जी। कई कहानियां निकल करके आ रही हैं। कहा जा रहा है कि पिताजी जो हैं दिहाड़ी मजदूर थे, एक किलो अनाज पर खेत में काम किया करते थे। आज Ratnesh Sada जी 16 तारीख को बिहार कैबिनेट में मंत्री बन जाएंगे, शपथ हो जाएगा। लेकिन सबसे पहले रत्नेश जी के संघर्ष के दिनों की कहानियां हम जानना चाहेंगे। कई अफवाह भी चल रहा है, कई ऐसी ऐसी बातें भी चल रही हैं। Ratnesh Sada जी, बहुत आपका स्वागत है Janta Junction पे। कई कहानियां चल रही हैं आपके बारे में कि Ratnesh Sada जी बहुत तप कर आए हैं और इस मुकाम पर पहुंचे, तीन बार के विधायक हैं। संघर्ष के दिनों की कहानियां, जब आप कुछ नहीं थे, विधायक भी नहीं थे, कैसे यहाँ तक का सफर हुआ?
हम पहले सतासी, उन्नीस सौ सतासी में मैट्रिक किए, चौरानवे में बीए ऑनर्स किए संस्कृत से।
और उसी समय सत्ता समता पार्टी की गठन हुई थी। और माननीय मुख्यमंत्री का चुनाव चिन्ह था मसाल छाप। और रामजी राय को हमारे क्षेत्र से महिषी विधानसभा से टिकट मिला था। उस समय मसाल छाप को कोई झंडा उठाने वाले नहीं थे। और रामजी राय के और माननीय मुख्यमंत्री के विजन से हम प्रभावित हुए थे उस समय। और प्रभावित होकर इसका हम पंचायत अध्यक्ष बने। और जिस समय चुनाव हो रही थी उस समय समता पार्टी के नाम लेने वाला कोई नहीं था। और उस समय हम रामजी राय को 500 पंचायत में 500 वोट से बढ़त दिला करके जी हम अपने पंचायत से जीत करवा कर भेजे थे। तो हमको आस्था माननीय मुख्यमंत्री को उन्नीस सौ चौरानवे से ही है। कहे तो इन्होंने हम लोग गर्दम गोल रैली शुरुआत किए थे दिनेश चंद्र यादव के अगुवाई में बड़ी रेल लाइन के लिए। उस समय रेल मंत्री थे तो इन्होंने बड़ी रेल लाइन का स्वीकृति दिए थे। इससे हम बहुत प्रभावित हुए। धीरे धीरे उन्नीस सौ पंचानवे में एक सुनैन सदा को हत्या हुई थी। उस समय हत्या, लूट, अपहरण चरम सीमा पर था।
हम्म।
तो हमको लगा कि जो उस सुनैन सदा को देख करके आए, गणेश शंकर विद्यार्थी गए थे, हम सोचे कि समाज को देखने वाला नहीं कोई है। उसी समय मन में आया कि ऐसा कौन काम करे जो कि समाज को कुछ न कुछ हम मदद कर सकें। तो हम विकल्प ढूंढते ढूंढते हम राजनीति को अपनाए। उस समय देसी चिकित्सक थे, उससे दो चार पैसा आमदनी होता था, तो पार्टी का मीटिंग जो होता उसमें कार्यक्रम करते थे और फिर चले आते थे अपना काम करने के लिए।
तो संघर्ष के दिनों एक और आपके लिए बात चल रही कि आपने कोई मुसहर अधिकार रैली भी कुछ निकाली थी।
हम बता देते हैं। तो पंचानवे में उस हमारे समाज को हत्या हुई तो मन में थोड़ा उछा उतार चढ़ाव आया, लेकिन सोचे उतार चढ़ाव से हमको काम नहीं चलेगा, इसका विकल्प ढूंढना चाहिए। तो हमको विकल्प में नेतागिरी राजनीतिक में जब सत्ता में नहीं भागीदारी लेंगे तब तक इस समाज का कुछ न कुछ कल्याण नहीं होगा हमसे। हम यही विचार उचार करके अपना धंधा शुरू करते थे, देसी चिकित्सक का भी काम करते थे। और जब भी समता पार्टी का मीटिंग होता था तो सहरसा पहुंचते थे। उस समय दुश्वार था सहरसा, गांव से आने में दुश्वार था सहरसा पहुंचने में।
कहते छः बजे नाव को खोजना पड़ता था जो किसकी नाव जा रही है बलुआ घाट।
हम्म। अच्छा, नाव से जाते थे सहरसा मीटिंग अटेंड करने।
हाँ, बलुआ घाट पर पूर्वी तटबंध पर सुबह छः बजे से इंतजार करना पड़ता था किस नाविक का नाव जाएगा।
हम्म। हम्म।
लोग नर्क में थे। लेकिन इसी तरह करते करते दीपक भारती से संपर्क हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में, तो हम उतना इंटरेस्ट नहीं ले रहे थे। लेकिन जब इनकी संगठन का जो भावना देखे, विचार देखे, उससे हम प्रभावित काफ़ी हुए।
हम्म।
खास करके मुसहरों के अधिकार के लिए इन्होंने बहुत काम किए थे। तो हमको बुलावा आए, गए। उसी समय हर हाथ के काम दो के बारे में और क्या कहते हैं जेसीबी का विरोध चल रहा था, उसमें भी कमला बलान बांधने में
हम्म। हम्म।
हम लोग विरोध किए थे उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में। उसके बाद अमेरिका से को कोको कोला का आगमन हुआ भारत 2003 में।
2003 में। हम्म।
उसके विरोध करने के लिए फिल्म सिटी गोरेगांव बम्बई गए।
अच्छा, वहाँ गोरेगांव चले गए आप, मुंबई।
हाँ हाँ, मुंबई, फिल्म सिटी गोरेगांव बम्बई, इक्कीस दिन तक वहाँ हम लोग धरना प्रदर्शन, 240 देश के लोग पहुँचे थे, उसका विरोध किए।
हाँ। हम्म। हम्म।
फिर 2004 में संसद मार्च, मुसहर सम्मान दिवस के लिए एनजीओ के माध्यम से और रोजगार गारंटी सूचना के अधिकार के लिए हम लोग अजमेरी गेट रामलीला मैदान में धरना प्रदर्शन किए, संसद मार्च किए। और उसी समय रामविलास पासवान जी को बुलाए गए थे मुसहर सम्मान दिवस पर, हमने उसको काट किए थे।
हम्म।
हम काट किए थे, मंच पर चढ़ने नहीं दिए थे, उसको उद्घाटन नहीं करने दिए थे।
विरोध कर दिया आप।
हाँ, हम कर दिए थे, इसलिए किए थे कि जो भी इस बाईस जाति में अधिकार था, आरक्षण था, सबका लाभ वो अपने समाज को दे रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस मंच पर हम कहे थे, आप जितने भी जाति है उस सब का अधिकार को हनन करते जा रहे हैं आप अपने समाज के।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने पीठ ठोक दिया था हमको,
हम्म।
जो आज तक हमारे मुंह पर जवाब देने वाला कोई नहीं है था, लेकिन तू जब हमको जवाब दिया तो तू आगे बढ़ेगा, पीठ ठोक दिया था।
हम्म। हम्म।
बहुत खुश हुए थे। उसी समय मुसहर अधिकार सम्मान दिवस हो गया।
हम्म।
तो 2005 में वो सम्मान रथ जो निकाल रहे थे, उसी समय रामजी दास इसी देश से संपर्क हुआ था।
हम्म।
2004 में। और पाँच के जो चुनाव हुआ था उसमें हम समाजवादी से चुनाव लड़े थे, हाँ पार्टी से।
समाजवादी पार्टी से। अच्छा।
2005 में सिंघिया विधानसभा से चुनाव लड़े थे
हम्म।
समाजवादी पार्टी से। और धीरे धीरे करते करते माननीय मुख्यमंत्री का जो फर्स्ट यात्रा हुआ था उसमें नौहट्टा में फेस टू फेस संपर्क हुआ था।
हम्म। अच्छा।
और 2006 में हम जिला परिषद के चुनाव लड़े, 2001 में मुखिया का चुनाव लड़े।
हम्म। जीते या हारे?
वो गफूर साहब का चलती था उस समय हरा दिए मुखिया के चुनाव में।
अच्छा।
और 2006 में
गफूर साहब सीएम जो रहे हैं।
नया नया माननीय विधायक थे, हमारे पंचायत के ही हैं, पहले एक ही पंचायत थे, अब दो पंचायत हो गया है,
अच्छा। अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो वो हरवा दिए। फिर जिला परिषद के चुनाव लड़े, पंद्रह वोट से हार गए।
अच्छा। लेकिन विधायकी तो आप एको बार नहीं हारे, तीनों बार जीत गए।
पहले सुनिएगा मेरी बात को तब ना।
हाँ।
सात में रामजी दास ऋषिदेव को एक मन में आया, रमेश ऋषिदेव को मन में आया, अरुण मांझी को मन में, जो काम किया है उसके बारे में बोलना चाहिए। भाई क्यों नहीं हम लोग ये माने मुसहर समाज में चर्चा था जो पासवान जाति हम लोग का अधिकार को जो आरक्षण है सबको अथी करते खा रहे हैं।
हारा।
तो रामजी दास ऋषिदेव, जीतन राम मांझी, रमेश ऋषिदेव सब विधायक थे, कृष्ण कुमार ऋषिदेव, और उसके बाद वो क्या कहते हैं गया के पूर्व एमपी जो है हरि मांझी, माने छः अरुण मांझी, ये भी विधायक नहीं थे सब, और हम रहते थे। उसी में विचार हुआ क्यों न एक ठो अपना अलग व्यवस्था किया जाए और माननीय मुख्यमंत्री को इस चीज़ की जानकारी दी। तो हम लोग उसी समय दलित और महाविहार से लगभग एक हज़ार दो हज़ार लोग आया होगा। और 2007 में 29 अप्रैल को किया गया था, तो दो तीन हज़ार लोग आए थे। उसी में माननीय मुख्यमंत्री सुशील मोदी साहब, <clears throat> क्या कहते हैं ग्रामीण मंत्री जो है अभी केंद्र में अश्विनी चौबे, ये सब आए थे। और हम लोग को ये पता नहीं था जो छोटा सा पीपल का बीज इतना बड़ा पेड़ पौधा होगा, माननीय मुख्यमंत्री का इतना विजन होगा। उन्होंने 15 अगस्त उन्नीस सौ सात, दो हज़ार सात को महादलित आयोग का गठन कर दिया उस सम्मेलन के माध्यम से। और उसी आयोग के तहत टोला स्वयंसेवक, विकास मित्र,
सब निकला।
निकला तीन डिसमिल जमीन, हम लोग को ही पता नहीं था। आ
तीन डिसमिल वाला पर तो हम आ, सवाल भी है कुछ, लेकिन आप पहले बोल लीजिए।
तो ये सब बाईस योजना को स्वीकृति मिली।
हम्म।
2008 में कुशहा की त्रासदी आई।
हम्म।
उस त्रासदी में हमारे एक दीपक भारती है जो लोक शक्ति संगठन के एनजीओ वाले हैं, इसको हम खबर किए और देखे वहाँ के दृश्य, जो अनुसूचित जाति लोग को जो भोजन बनता था और चावल का जो मार होता है, देहाती भाषा मार कहते हैं,
हम्म। हम्म। हम्म हम्म और बात।
वो मार देता था पीने के लिए
हम्म।
और चावल नहीं मिलता था। हमने दीपक भारती को कहे, इन्होंने कहा जाकर सर्वे कीजिए। उस समय हम नदी पार करके मधेपुरा जिला के बेलतौर पर शाखा नहर पर कुमारखंड, शंकरपुर, मधेली, जीरवा, शंकरपुर में प्रतापगंज, प्रतापगंज, छातापुर, माने सब जगह हम सर्वे किए। दो दिन के बाद दीपक भारती आए और उस समय का दृश्य जो था बहुत भयानक था। स्टेशन पर बच्चे सब बिलख रहा था अनाज के लिए, बाढ़ पीड़ित। हम जिस मोहल्ला में रहते थे उस मोहल्ला में दो चार ठो युवक को बोले, स्टेशन पर लोग अनाज के लिए तरस रहा था, तरस रहा है, इस पर क्या किया जाए। तो दो ठो युवक एक चादर लिए, दो ठो युवक एक चादर लिए और बाजार में सब डेरा के सामने जा कर के उस घर के लोग महिला से विनती करते थे कि दो रोटी सब्जी हो या भुजिया हो तो पॉलीथीन में बांध करके और एक बच्चे के लिए या पुरुष के लिए या महिला के लिए साड़ी है तो साड़ी दीजिए। इस तरह का काम किया और स्टेशन पर जा कर के चार बजे को बांटते थे हम। उस समय के ये दृश्य था। तो सर्वे करके दीपक भारती गए, दीपक भाटिया आए बम्बई से, और उसके बाद उन्होंने पैंतीस अरब की योजना
हम्म।
लाया। पहले 240 भोजन का केंद्र बनवाए, उसमें जो रस जो रसोईया का काम करता था <clears throat> वॉलेंटियर, उसको किसी को छः हज़ार, किसी को आठ हज़ार, किसी को दस हज़ार, ऐसे करके खाना बनाने वाले को देते थे। और ये सिलसिला 2009 तक चला, जहाँ स्कूल ध्वस्त हो गया था, स्कूल का भी व्यवस्था किए। उस समय रमज़ान का समय चल रहा था, रोजेदार के लिए दूध का व्यवस्था किए थे, और एवं प्रकार के काम करते थे। यही सब 2008 की कहानी है। नौ में 2000 फिर अक्टूबर नवंबर जब आया तो ज्ञानमूर्ति पत्रकार है हिंदुस्तान के, रिश्ता में लगेंगे कुछ गाली उली देने वाला, वो निकाल दिया, महादलित का सम्मेलन करा रहे हैं Ratnesh Sada.
हम्म।
उसको हम डांट फटकार किए, हमको देह पर वस्त्र नहीं, सम्मेलन कहाँ से हम कराएंगे।
हम्म। हम्म।
तो कहा कोई खर्चा नहीं लगा, आप जाइए ना कराइए ना। हम चले आए 28 नवंबर को माननीय मुख्यमंत्री के साथ मिले, उन्होंने 25 दिसंबर 2008 को सम्मेलन का टाइम दिया। और सम्मेलन में इतना भीड़ हुआ, इतना भीड़ हुआ कि 5 लाख केवल मुसहर ठुआया था।
हम्म।
5 लाख मुसहर, सहरसा जाम हो गया था। और उसी सम्मेलन का हम उपज हैं। लगभग 1000 मेरा नाम लिया था, 1000 बार माननीय मुख्यमंत्री।
हाँ। चलिए, ये तो नौ तक आप आ गए हैं, दस की बात आगे करेंगे। कभी राम वृक्ष सदा जी के साथ कोई जातीय भावना या जातीय टिप्पणी या भेदभाव या डिस्क्रिमिनेशन किया गया जात को लेकर के कि मुसहर हैं तो कोई आपत्तिजनक शब्द बोल दे, या उस समय जो नब्बे का दशक था, जो कहा जाता है कि उस समय नब्बे के बाद एक सामाजिक न्याय की धारा चली, जो लोग खटिया पे नहीं बैठते थे खटिया पे बैठने लगे, उनके मुंह में जुबान आया, लोग लड़ने लगे।
वो जुबान माननीय लालू प्रसाद का देन है, ये भूलना नहीं चाहिए। जुबान दिए और सारी योजना का इम्प्लीमेंट नीतीश कुमार धरातल पर लाए।
कभी आपके साथ जातीय डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव बचपन में या जवानी में या पढ़ाई के समय?
हमने आए पहले सुनिए, हम तो जाति के मानते ही नहीं हैं।
हम्म,
और जो अपना भेदभाव करता था हम समान दृष्टि सब, तू गालियाँ देता है तो दो, हमको कोई मतलब नहीं, कोई मतलब ही नहीं है।
ये
जो है समाज का जाति का नाम लेकर बुलाना है बोला, अभी भी
हम्म,
अभी भी बुलाना है हम लोग को जातीय का नाम लेकर बुलाओ, कोई दिक्कत नहीं।
अब तो आपको मंत्री जी करके बुलाया जाएगा।
वो तो जो सम्मान मिल रहा है, जो उस सम्मान को जी लगाएगा।
अच्छा, एक आ, हम लोग तो उस समय जन्म, एक चीज़ और कहा जाता है कि पहले जो खेतिहर मजदूर थे ज़्यादातर जो है एससी कम्युनिटी के थे, काम भी करवा लिया जाता था, पैसा भी नहीं दिया जाता था, अगर मांग होती थी बोला जाता था तो मारा भी जाता था। ये सच है या सब कहानियाँ हैं?
ये सच भी हो सकता है, है भी सच, लेकिन जिस क्षेत्र में हम लोग रहते थे, जिस प्रखंड में, जिस पंचायत में, इस तरह की काम नहीं होता था।
हम्म। हम्म।
महिषी प्रखंड में ऐसा काम नहीं हुआ। अब जहाँ हर समाज में हर तरह के लोग होते हैं, सबका अपना अपना भावना था, जो जैसा व्यवहार करता होगा वो करता होगा, लेकिन ऐसी भावना नहीं।
फैमिली बैकग्राउंड सर, पिताजी क्या करते थे और माताजी?
फैमिली दैनिक मजदूर थे, वो भी दैनिक मजदूर, किसी खेत में, आपके खेत में, उसके खेत में मजदूरी करने के लिए जाते थे। उस समय एक किलो अनाज मिलता था, सवा किलो मिलता था, और सवा किलो अनाज पर हम लोग दिन भर काम करते थे।
हाँ।
माँ बाप आशा में रहते थे, शाम में गेहूँ लाएगा कि मकई लाएगा कि मड़ुआ लाएगा। जिस रोज़ गेहूँ लाता था तो खुशी होती थी, आज गेहूँ का रोटी खाएंगे। कभी धान मजदूरी में आता था तो खुशी होता था, चावल खाएंगे। उस परिवार से
मतलब पता नहीं रहता था कि रात में गेहूं,
क्या मिलेगा भोजन कि नहीं मिलेगा। काम बंद हो जाती थी दैनिक मजदूरी, तो दो दो दिन भूखे भी रहते थे।
लेकिन आपने कहा कि हम बीए तक पढ़ें तो पिताजी पढ़ाने की मतलब इच्छा रखते थे कि Ratnesh Sada को पढ़ाना है।
हम इस सबसे ज़्यादा श्रेय पिताजी और माताजी को है। और जिस समय हम पढ़ने पढ़ रहे थे गांव में, तो घर में अनाज नहीं रहता था, तो हम भूखे चले जाते थे पढ़ने के लिए। हमको पढ़ाई से शुरू से लगन था। उस लगन को देख करके हमको छः सात ठो बहन थी, हमसे नीचे जो भी बहन थी वो भी मजदूरी करने के लिए जाती थी और कहती थी हमारा भाई पढ़ेगा।
बहन मजदूरी करके पढ़ाती थी। बहन कहते थे कि हमारा भाई पढ़ेगा, मजदूरी करके, भले हमको मजदूरी करना पड़ जाए हर हाल में, लेकिन भाई को पढ़ाएंगे।
हाँ, हम्म, हाँ, पढ़ाएंगे।
कितने भाई हैं सर आप?
हम तीन भाई हैं,
तीन भाई। सबसे छोटे हैं सबसे बड़े हैं?
सबसे बड़े हैं हम्म,
सबसे बड़े। मजदूरी का ये इल्म था कि हर हाल में पढ़ाना, शिक्षा लेना ही लेना है।
हाँ हाँ,
अपने जीवन में अंबेडकर को कितना मानते हैं?
वो तो आदर्श है इस समाज के लिए और हमारे लिए भी। आज वो नहीं रहता तो जिस जगह पर आए हैं कोई एस सी एस टी का लोग यहाँ नहीं पहुँच पाता, उन्हीं का देना है।
आंसू गिर रहा है सर आपके, भावुक हो गया आप,
क्या कीजिएगा।
संघर्ष के दिन याद आ गए।
जी।
लालू यादव नीतीश कुमार के बारे में क्या सोचते हैं?
लालू <clears throat> यादव जी बेजुबान के जुबान थे, हम पहले बोलते हैं, वो मुंह में आवाज़ दिए हैं। और राजनीतिक सत्ता, सामाजिक शिक्षा क्षेत्र में जो भी गलियारे हैं उस सब में इम्प्लीमेंट और ख़ास करके महादलित वर्ग में मुसहर के लिए जो काम किए हैं, चमार के लिए जो काम किए हैं, जो पासवान समाज के लिए काम किए हैं, आज़ादी के बाद कोई ऐसा दूसरा मुख्यमंत्री नहीं जो इस तरह का काम किया है। उन्होंने एकल पद पर आरक्षण कर दे करके मुखिया बनाए, सरपंच बनाए, ये सब तो।
आ, शादी प्रेम विवाह हुआ है या अरेंज मैरिज की है? देखे थे पहले से या नहीं?
हम उन्नीस सौ चौरानवे में शादी किए हैं।
चौरानवे में शादी की।
शादी की है।
अच्छा, हमारे जन्म से दो साल पहले आप शादी की। मेरा छियानवे में जन्म है,
हाँ हाँ,
चौरानवे में शादी तो, तो मतलब पहले, अब तो हो गया कि मिलना उलना रहता था, देखा देखी या नहीं?
चौरानवे में देखा देखी करके पुराने रीति रिवाज के साथ हुआ।
अच्छा,
चौरानवे तक। ये तो 2000 के बाद, 2010 के बाद ही जो ट्रेड चालू हुआ है दक्षिणी भारत का।
ट्रेन चालू हुआ। अच्छा, लेकिन आप मतलब देखे थे शादी से पहले?
लेकिन लड़की को ना ना ना,
हाँ, अपनी पत्नी को नहीं नहीं देखे थे। कितने बच्चे हैं सर आप?
अभी हमको पांच बच्चे हैं, तीन लड़का है, दो लड़की है।
अच्छा, क्या कर रहे हैं वो? अच्छा
दोनों लड़की को शादी भी कर दिए हैं अगले बार, अगले अगले साल 2022 में।
अच्छा,
बड़े लड़का जो है सबसे बड़ा, उसको 19 में शादी किए हैं।
अभी दो और शादी के लिए बचे हुए हैं।
दो बचे हुए।
चलिए, तो ये आ, संघर्ष की कहानी थी और अब राजनीतिक बात जो है हम आ, कर लेंगे रत्नेश जी से।